सीमा सुरक्षा बल के अधिकार छेत्र को बढ़ाने के मुद्दे पर बंगाल की मुख्य मंत्री मम्ता बनर्जी ने एक बार फेल बियासफ खिलाफ कड़ा विरोध जताया मुख्य मंत्री ने बुद्दवार को कूच बिहार जिले के असपी को बियासफ को सीमा के 50 किलो मीटर के दायरे में प्रवेश नहीं करने देने का निर्देश दिया मम्ता ने निर्देश प्रदेश के सभी जिलों के डियम और आसपी के साथ वर्च्वल समिक्षा बैठक के दौरान दिया दूसरी और मम्ता ने बियासफ को 50 किलो मीटर में प्रवेश करने के अनुमती नहीं दी सम्बंदी बैयान को लेकर बियासफ पूर्वी कमान के ADGYP खुरानिया ने कहा है कि वह आज के सरकार के निर्देशों का पालन करते रहेंगे गौरत लब है कि केलर ने पिछले साल अक्टूबर में अंतरास्टी सीमा के अंदर पस्चिन बंगाल, पंजाब और असब में बियासफ के अधिकार छेत्र को 15 किलो मीटर से बढ़ा कर 50 किलो मीटर कर दिया था जिसका ममता विरोध कर रही है, इसके साथ ही ममता ने बियासफ पर गंभी आरोब भी लगाए है उन्होंने कहा कि बियासफ के जवान कावों में घुसकर निर्दोशों लोगों की हत्या कर रही है इसके बार उनके साथ को दूसी तरफ बानला देश या अनजगों पर फेक दिया जाता है बियासफ वालों को इसकी इजाज़त नहीं देनी चाहिए उन्होंने कहा कि ये लोग पशुत तसकरों के नाम पर लोगों को मार कर दूसरे इलाके में फेक रही है मंता ने कहा जब मैं रेल मंत्री थी मैंने ऐसे कई मामले देखी है और यह भी देखा है कि कैसे सवों को गयप किया जाता है जहें आपको बता दे कि यह पहली बार नहीं है जब मंता ने बीएसफ का ग्रोध किया है इससे पहले बीवा कई मौकों पर मुर्चा खोल चुकी है उतर मंता किस बयान पर कि B.S.F. को 50 किलो मिटर में प्रविस नहीं करने दिया जाएगा B.S.F. की पूर्वी कामान के A.D.G. I.P.S.Y. भी खुरानिया ने कहा है कि हमने उनका बयान नहीं सुना लेकिन संबंद भाय सरकार द्वारा पायत आदेश हम पर लागू होता है और हम उन्हीं निर्देशों का पालन करते हुवे काम करना जारी रखेंगे वहीं B.S.F. द्वारा ग्वावो में खुज कर बेगुनाहों लोगों की हत्या करने के आरोप में उन्होंने कहा कि हमें इस पर कुछ भी नहीं कहना बस इतना कहना चाहता हूँ कि B.S.F. अपने अधिकार छेतर में काम करती है और अगर ऐसी कोई शिक्यात आती है तो जाच के बाद दोसी पाय जाने पर सकत कारवाई की जाएगी विरो रिपोर्ट आईपियन झाल